दोस्तों, बॉलीवुड में नब्बे के दशक में कई मशहूर फिल्म अभिनेत्रियां रही हैं, जो अब तो बड़े पर्दे से दूर हैं, लेकिन अपने समय में उन्होंने कई सुपरहिट फिल्मों में काम किया था। आज हम आपको नब्बे के दशक की सबसे खूबसूरत अभिनेत्रियों में से एक गिनी जाने वाली करिश्मा कपूर और उनकी बेटी के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, करिश्मा ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत साल उन्नीस सौ इक्यानवे में की थी। उनकी पहली ही फिल्म में फैंस ने उनकी एक्टिंग को काफी पसंद किया था। इसके बाद उन्होंने अपने फिल्मी करियर में एक के बाद एक कई हिट फिल्में दी, जिसमें आमिर खान के साथ राजा हिंदुस्तानी, गोविंदा के साथ राजा बाबू और शाहरुख खान के साथ दिल तो पागल है जैसी फिल्में शामिल हैं। करिश्मा के बारे में तो आप काफी कुछ जानते होंगे, लेकिन आज हम आपको उनकी बेटी के बारे में बताने वाले हैं। बता दें कि करिश्मा की बेटी का नाम समायरा कपूर है। समायरा दिखने में अपनी मां की तरह बेहद खूबसूरत और स्टाइलिश नजर आती हैं। उन्होंने अभी तक फिल्मों में अपना डेब्यू तो नहीं किया है, लेकिन वो इंटरनेट पर छाई रहती हैं। लेकिन दोस्तों, अब खबर ये है कि समायरा कपूर फिल्मों में अपना डेब्यू करने वाली हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक करिश्मा कपूर की बेटी समायरा कपूर शॉर्ट फिल्म दौड़ में दिखाई देंगी, जिसे अनन्या पांडे की बहन राइसा पांडे डायरेक्ट करेंगी। इस फिल्म में समायरा के साथ संजय कपूर के बेटे जहान कपूर भी दिखाई देंगे। इस रोल में समायरा कपूर एक दोस्त के सपोर्टिंग रोल में नजर आएंगी। फिल्म की कहानी मुंबई के स्लम से जुड़ी एक लड़की के बारे में है, जो अपनी मां की मदद के लिए पेंसिल बेचती है, लेकिन उसका सपना रनर बनने का होता है। उसकी मदद के लिए समायरा, जहान और धनिति पारेख आगे आते हैं, जो काफी धनी परिवार से ताल्लुक रखते हैं। ये दोस्त मिलकर उस लड़की के लिए जूते खरीदते हैं और उसका सपना पूरा करने में भी उसकी मदद करते हैं। आपको बता दें कि समायरा कपूर की इस डेब्यू फिल्म की स्क्रिप्ट राइसा पांडे ने ही लिखी है और इसे डायरेक्ट भी वो खुद ही करेंगी। वहीं बॉलीवुड एक्टर चंकी पांडे यानी कि राइसा के पिता इस फिल्म को प्रोड्यूस करेंगे। फिल्म कुल साढ़े सात मिनट की होगी। तो दोस्तों, क्या आप भी इन स्टार किड्स की ये शॉर्ट फिल्म देखने के लिए एक्साइटेड हैं? नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें। साथ ही बॉलीवुड और टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी लेटेस्ट खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।